ओम शांति। 22 सितंबर 2021 की साकार मुरली से Homework. आज हमारी रूहानी माँ हम बच्चों को कर्म बंधन से मुक्त होने की शिक्षा दे रहे हैं। हमारी रूहानी माँ ने हमें शिक्षा दी है कि आज हर कर्म त्रिकालदर्शी होकर के करेंगे। जैसे त्रिकालदर्शी स्थिति में हम कर्म करेंगे पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए, तो हमारा समय और एनर्जी व्यर्थ नहीं जाएगा और व्यर्थ और अनर्थ से बचे रहेंगे। व्यर्थ बोलते हैं वेस्ट को और अनर्थ बोलते हैं फालतू को। तो हमारी एनर्जी सेव रहेगी और हम बंधनों से मुक्त होते जाएंगे। दूसरा ध्यान रखेंगे आज अपने आप को हद की इच्छाओं से मुक्त रखने की। आज चेक करेंगे कौन सी ऐसी बातें हैं जो मुझे नहीं चाहिए, फिर भी वो इच्छाएं मेरे अंदर है जिसके बिना मेरा गुजारा हो सकता है। लिस्ट बनाएंगे और उन बातों से अपने आप को मुक्त करते जाएंगे। जितना मुक्त करते जाएंगे उतना ही बाबा की याद स्वतः आएगी। Aaj ki murli se हम Homework लेंगे। आज बाबा ने कहा ये तुम्हारा अंतिम जन्म है और तुम्हें संपूर्ण पावन बनने की मेहनत करनी है। इसके लिए बाबा ने आज अटेंशन दिलवाया सेल्फ के ऊपर, धर्म के ऊपर, ड्रामा के ऊपर और लक्ष्य के ऊपर। सेल्फ के ऊपर अटेंशन दिलवाया कि बाबा कहते हैं कि सेल्फ सेल्फ को रियलाइज करो। सेल्फ क्या होता है? Spiritual energy in light form means मैं आत्मा अविनाशी हूँ, मेरा स्वधर्म शांति है और मैं अमर हूँ, मैं एक रस हूँ। सारा दिन आत्मा का पाठ पक्का करेंगे, इससे हमारे कर्म विकर्म नहीं बनेंगे और आत्मा को बाबा की याद सहज आएगी। दूसरा, धर्म के ऊपर बाबा ने अटेंशन दिलवाया कि मैं आदि सनातन देवी देवता धर्म फिर से स्थापन करने आया हूँ। तो जैसे ही हम आत्मा का अभ्यास करेंगे तो हमारी धारणा में दिव्यता स्वतः ही आ जाएगी। तो दिव्य गुणों को आज अटेंशन में रखेंगे कि मेरे कर्म में, बोल में दिव्यता कहाँ तक आई है। तीसरा अटेंशन दिलवाया बाबा ने ड्रामा के ऊपर। ड्रामा के सिद्धांत को आज सारा दिन स्मृति में रखेंगे। ड्रामा का सिद्धांत है बनी बनाई बन रही है और दूसरा सिद्धांत है कि ड्रामा में जो कुछ हो रहा है उसमें कल्याण है, नथिंग न्यू। तो इस तरह हम बीती बातों का चिंतन करने में अपना समय और एनर्जी वेस्ट नहीं करेंगे। हमारा हर कर्म श्रेष्ठ होगा और बाबा की याद स्वतः रहेगी। फिर बाबा ने हमारी पढ़ाई पर अटेंशन दिलवाया कि तुम इस पढ़ाई से ही प्रिंस प्रिंसेस बनते हो, तो इसके लिए लक्ष्य याद रखना है कि हम जब तक ब्राह्मण नहीं बनते तब तक देवता नहीं बन सकते, हम ही ब्राह्मण से देवता बनने वाले हैं। तो ये स्मृतियाँ आत्मा के कर्म को श्रेष्ठ बनाएंगी और बाबा की याद स्वतः आएगी, जिससे हम भविष्य में ऊंच पद पा सकते हैं। तो इन बातों को Aaj ki Murli se हम धारणा में लेंगे। ओम शांति।